हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I am fine and hope you are well too, and you are welcome to my YouTube channel OK Education with Meditation, and this is my first teaching video on this channel. तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और कमेंट सेक्शन में जाके बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए चलते हैं टॉपिक की ओर।
दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel ok education with meditation में स्वागत है। दोस्तों, ये मेरी पहली टीचिंग वीडियो है और आज का हमारा जो टॉपिक है उसकी ओर चलते हैं। आज का हमारा टॉपिक है nouns with one meaning in singular but another in एक वचन में एक अर्थ के साथ संज्ञाएँ लेकिन बहुवचन में एक और, यानी कि जो नाउन एक वचन में जिस संज्ञा का एक वचन में जो अर्थ होता है उसी संज्ञा को यदि हम बहुवचन बनाएँगे तो उसका अर्थ क्या होगा, बदल जाएगा। यही आज का हमारा टॉपिक है और कुछ वर्ड जो मैं लेकर के आया हूँ जैसे देखिए दोस्तों, singular यानी एक वचन और plural यानी बहुवचन। अब यहाँ पर एक वाटर वाटर यानी पानी होता है, सभी को पता है, W A T E R water यानी पानी होता है और ये एक वचन है। जब लेकिन जब इसकी हम बहुवचन बनाते हैं, plural फॉर्म बनाते हैं, तो ये होता है waters, W A T E R S waters. तो वाटर्स यानी होता है समुद्र। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर तो वाटर का अर्थ पानी था, लेकिन जब बहुवचन बनते ही इसके अर्थ में चेंजेस आ जाता है, यानी कि ये समुद्र हो गया, यानी कि अर्थ बिल्कुल बदल जाता है। उसी प्रकार से देखिए W double O D wood यानी लकड़ी, और जब इसका बहुवचन बनाएँगे तो W double O D S woods यानी जंगल, पर भी अर्थ बिल्कुल चेंज हो गया है।
यहाँ
उसी प्रकार देखिए S A N D sand यानी बालू या मिट्टी, तो इसका बहुवचन बनाएँगे तो S A N D S sands, sands यानी होता है रेगिस्तान। अब देखिए यहाँ पर भी इसका अर्थ चेंज हो गया है। A B U S E abuse यानी दुरुपयोग, और abuses A B U S E S abuses यानी होती है कुरीतियाँ, यानी कि यहाँ पर भी plural में आते ही एक, एक वर्ड का अर्थ बिल्कुल चेंज हो गया। तो दोस्तों यदि हम इन, इनके ऊपर कोई वाक्य बनाएँ, जैसे a man can't alive without water, यानी कि एक आदमी पानी के बिना जिंदा नहीं रह सकता, ये बात तो ठीक है, लेकिन उसको ही हम ये बोले कि a man can't alive without waters, बोलने में तो ठीक लग रहा है, लेकिन अर्थ की दृष्टि से ये वाक्य सही नहीं है। इसका अर्थ ये होगा कि एक आदमी समुद्र के बिना जीवित नहीं रह सकता, तो अर्थ की दृष्टि से ये सही नहीं है। उसी प्रकार से कुछ और शब्द देखते हैं। Advice, A D V I C E, advice, advice यानी होता है राय या परामर्श। उसी प्रकार से देखिए एडवाइसेज, एडवाइसेज यानी यहाँ पर इसका अर्थ पूरा चेंज हो गया है, इसका अर्थ होता है सूचनाएँ।
एयर, एयर यानी हवा। उसी प्रकार से जब इसका हम plural बनाएंगे एयर्स, तो एयर्स यानी होता है दिखावटी आचरण। एयर यानी हवा और एयर्स यानी दिखावटी आचरण। अल्फ़ाबेट यानी वर्णमाला, A L P H V E T, alphabet यानी वर्णमाला। तो alphabets, A L P H A V E T S, alphabets यानी, अब इसका बहुवचन वैसे हम सोचते हैं, कई सोचते हैं कि अल्फ़ाबेट का अर्थ वर्णमाला हो रहा है तो इसका बहुवचन अल्फ़ाबेट्स बनेगा तो वर्णमालाएं हो जाएगा। नहीं दोस्तों, अल्फ़ाबेट्स का अर्थ होता है भाषाएं। Compass, C O M P A double S, compass यानी सीमाएं। उसी प्रकार से कंपासेस, कंपासेस एक यंत्र होता है, कंपासेस एक यंत्र होता है। अब देखिए G double O D good यानी लाभ, अच्छा भी होता है, और इसका बहुवचन बनाएंगे तो हो जाएगा गुड्स, गुड्स यानी माल या सामान। उसी प्रकार F O R C E force, force यानी शक्ति या बल, तो इसका बहुवचन बनाएंगे तो फोर्सेज यानी सेनाएं, अर्थ में परिवर्तन है। singular रूप है देखिए आयरन, आयरन यानी लोहा, तो इसका हम बहुवचन बनाएंगे irons, I R O N S, irons यानी होती है कड़ी या जंजीर। एक और है return, R E T U R N, return यानी वापसी, तो अब इसका हम बहुवचन बनाएंगे तो हो जाएगा returns, R E T U R N S, returns यानी होता है हिसाब किताब करना, हिसाब किताब करना। धन्यवाद दोस्तों, कैसा, कैसी लगी वीडियो? वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूले, उसको प्ले प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आपके पास।